हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में मैं फिर आपके साथ एक बार दोबारा अपना purplle haul शेयर कर रही हूँ। इस बार मैंने एक क्रिसमस पर कुछ शॉपिंग की थी और जिसमें मुझे थ्री फ्री गिफ्ट मिले हैं, जिसमें सबसे पहला फ्री गिफ्ट है मेरा ये पर्पल पाउच। इससे पहले भी मुझे एक पर्पल पाउच मिला था, लेकिन ये उससे ज़्यादा अच्छा लग रहा है, इसका साइज़ भी बड़ा है। ओ my God, क्या पाउच है, वाओ, शाइनी भी है और इतना स्पेस है, कितना क्या बताऊं, बस मैं तो इसको हैप्पी हैप्पी होगी देख के। और ये स्पेस देखिए अंदर से भी काफ़ी इस बस और कोई कंपार्टमेंट नहीं, इसमें एक ही कंपार्टमेंट है। और इसमें देखो काफ़ी सारा प्रोडक्ट आ जाएगा। मैंने थ्री हंड्रेड एम एल की एक बॉडी लोशन की बोतल डाली थी, फिर भी स्पेस था, इसमें काफ़ी स्पेस है। सॉरी, दोनों बोतल डाली थी मैंने। Alps Goodness के दो बॉडी लोशन मंगवाए हैं, जिसका रिव्यू भी मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी। और ये क्वालिटी मुझे इसकी ठीक लगी, काफ़ी अच्छा शाइनी पाउच है। इसकी वर्थ वैसे फाइव हंड्रेड रुपीज़ मेंशन की गई थी, बट मुझे तो इसमें फ्री गिफ्ट में मिला है। तो मैंने इससे पहले आपके साथ एक बार purplle haul किया था, मुझे उसमें ये पाउच मिला था, ये भी काफ़ी अच्छा था, बट साइज़ वाइज उससे छोटा था, जबकि क्वालिटी वाइज ये भी काफ़ी अच्छा था। और ये थोड़ा कॉपर से कलर का था। इसमें मुझे साथ में लिपस्टिक भी मिली थी, एन वाई बे की ये लिपस्टिक थी, जो कि शेड वाइज तो काफ़ी अच्छी थी, बट ये एन वाई बे की लिपस्टिक बिल्कुल भी लॉन्ग लास्टिंग नहीं थी, काफ़ी जल्दी उतर गई थी। लेकिन ये लिपस्टिक भी मुझे काफ़ी पसंद आई थी। और इस पर भी ये देखिए पर्पल की ब्रांडिंग है और इस पर भी पर्पल की ब्रांडिंग है। इस पर आपको सेंटर में दिख रही थी, जबकि गोल्डन वाले में बॉटम पर पर्पल की ब्रांडिंग है, जो कि आपको वीडियो में दिखेगी नहीं, मैं इसकी फ़ोटो इंसर्ट कर दूंगी। प्लीज़ आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना कि आपको दोनों पाउच में से ज़्यादा अच्छा पाउच कौन सा लगा। और ये मुझे गोल्डन पाउच थर्टीन हंड्रेड एम आर की शॉपिंग पर मिला है, लेकिन मुझे को जो डिस्काउंट भी मिला था, मुझे थर्टी फाइव परसेंट डिस्काउंट पर ये प्रोडक्ट रिसीव हुए थे। और ये मैंने ही परचेज़ किया था। ये मैंने एलोवेरा जेल का इंटीमेट वॉश यूज़ किया था। मैंने कई वॉश यूज़ किए, जैसे V wash, clean and dry और Alps Goodness का भी किया हुआ है, लेकिन जो बात इसमें है ना वो किसी और में नहीं लगी। और मुझे फ्री मिला था, ये भी मुझे फ्री मिला था। और ये लिकोरिस है, लिकोरिस पाउडर। और साथ में मुझे थर्ड फ्री गिफ्ट मिला था ग्रीन टी जेल। मतलब ये टोटल थ्री फ्री गिफ्ट मुझे मिला है थर्टीन हंड्रेड की शॉपिंग पे, और थर्टी फाइव परसेंट डिस्काउंट भी मिला था। टोटल मुझे one hundred eighty three rupees इन सारे प्रोडक्ट के लिए पे किए थे।
यानी मुलेठी ये पाउडर क्लेम करता है कि ये स्किन डिक्लोरेशन लाइटन करने में हेल्प करेगा। इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ हैं और ये स्कैल्प को हाइड्रेट और अच्छे से सूदिंग इफ़ेक्ट देगा। हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है, नेचुरल है, पेस्टिसाइड और प्रिजर्वेटिव फ्री भी है। तभी तो मैं इन पाउडर्स की फ़ैन हूँ। मैं हर हॉल में आप देखेंगे कि मैं कोई ना कोई इनके पाउडर ज़रूर मंगाती हूँ। हेल्थ के लिए और हेयर केयर के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। जेल है ये टी ट्री जेल है। इसकी कॉस्ट वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ है और ये फिफ्टी ग्राम का प्रोडक्ट है। इसमें भी पैराबन नहीं है, सल्फेट नहीं है और ये क्रुएल्टी फ्री ब्रांड है। मेरे पास गुड वाइब के ऑलमोस्ट सारे ही जेल थे, बट यही वाला जेल नहीं था। इससे पहले भी आपने देखा होगा मैंने एलोवेरा जेल, रोजिप जेल का भी रिव्यू शेयर कर चुकी हूँ। गुड वाइब के जेल काफ़ी अच्छे होते हैं और ये मल्टीपर्पज़ होते हैं। आप अपनी स्किन के साथ बॉडी केयर और हेयर केयर डीआईवाई वगैरह में भी यूज़ कर सकते हो। इस टाइप का इसका कलर है, ग्रीन कलर का। ग्रीन टी जो होती है ना, एक्ने प्रोन स्किन के लिए काफ़ी अच्छी होती है और ये समर में ज़्यादा अच्छा रहता है। ग्रीन टी के प्रोडक्ट समर में काफ़ी अच्छे रहते हैं क्योंकि हमें उस टाइम कुछ एक लाइट प्रॉपर्टी वाले प्रोडक्ट चाहिए होते हैं, दूसरा एक्ने पिंपल की प्रॉब्लम भी होती है और उस पर ये ग्रीन टी अच्छे से वर्क करता है। और ये जो मैंने परचेज़ की हैं, ये तो लिकोरिस तो मुझे फ्री मिला था, ये मैंने परचेज़ किया। करेला पाउडर है, ये डायबिटीज़ के लिए होते हैं, मुझे डायबिटीज़ है तो मैं इन्हें यूज़ करती हूँ। मैं अपनी दवाई तो यूज़ करती हूँ, मेडिसिन लेती हूँ, लेकिन जब मुझे लगता है ना कि मैंने कुछ ज़्यादा खा लिया या कुछ परहेज़ नहीं कर पाई खाने में तो डायबिटीज़ बढ़ जाता है, शुगर लेवल बढ़ जाता है, तो मैं उस टाइम सुबह से खाली पेट थोड़ा सा पाउडर ले लेती हूँ। लेकिन फ्रेंड्स करेला बहुत गर्म होता है, इसलिए मैं इसको अल्टरनेटिव डेज़ में ही लेती हूँ, मतलब एक दो दिन छोड़ के लेती हूँ। ऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि, और हम इसको हेयर केयर वगैरह में भी यूज़ कर सकते हैं। एंटी डैंड्रफ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। अगर आपको डैंड्रफ है तो आप अपने हीना पैक या आप इसकी पेस्ट बनाकर भी लगा सकते हैं। और ये जो मैंने परचेज़ किया है ये है Alps Goodness के पाउडर, ये न्यूली लॉन्च है, ये कुछ टाइम से ही आए हैं क्योंकि इससे पहले Alps Goodness का कोई भी बॉडी लोशन नहीं था। ये नए हैं, इनके दो ही वेरिएंट्स आए हैं और मैंने दोनों ही परचेज़ किए हैं। ये सबसे पहले वाला है कुकम्बर एंड विटामिन ई। कुकम्बर तो हम जानते हैं सूदिंग इफेक्ट देता है और विटामिन ई तो वैसे ही हर बॉडी केयर प्रोडक्ट में आपको दिख जाएगा क्योंकि ये स्किन के लिए ब्लेसिंग होता है। और इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखाती हूँ। इसकी कंसिस्टेंसी मीडियम है ना, ठीक है ना, रनी है जैसा कि आप देख सकते हो, और लाइट ग्रीन कलर का है। स्किन में एब्जॉर्ब तो अच्छे हो गया और अच्छे से देखो स्किन को हाइड्रेट कर दिया इसने, मतलब कि जैसे विंटर में हमारी स्किन की नमी कम हो जाती है ना, तो ये नमी लौटाने में काफ़ी हेल्प करेगा, काफ़ी अच्छा स्किन को हाइड्रेट करेगा। और ये ज़्यादा थिक नहीं है, मीडियम कंसिस्टेंसी है इसकी। स्किन में अच्छे से ऑब्जर्व हो गया और ये हल्की सी शाइन आप देख रहे हो। ये हाइड्रेटिंग है इसलिए ये एक मिनट तो ऑब्जर्व होने में लेगा ही।
इसमें मैंने लोशन लगाया, आप, आपको इस हैंड पे थोड़ी शाइन लग रही होगी। सामने इसे फ़र्स्ट टाइम यूज़ करूँ, मेरा फ़र्स्ट इंप्रेशन काफ़ी अच्छा, जैसे क्लेम करते कि लाइट वेट है, नॉन ग्रीसी है और साथ ही इंटेंस मॉइस्चराइज़र देगा, तो आपने देखा ही ये लाइट वेट भी था और नॉन ग्रीसी भी था, इससे मेरे कोई हाथ चिप चिप नहीं हुए। और इसकी इंग्रेडिएंट्स लिस्ट भी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और ये आप देख सकते हैं, जो इसका प्लस पॉइंट ये है कि ये जो प्रोडक्ट है ये क्लेम करता है पैराबन फ्री है, सल्फेट क्रुएल्टी फ्री है, मिनरल ऑयल फ्री है और इसका टेक्सचर काफ़ी लाइट और ये वीगन प्रोडक्ट है। भी या ऑयली स्किन वालों के यह प्रोडक्ट अच्छा रहेगा या फिर ये समर के लिए काफ़ी अच्छे बॉडी लोशन होंगे, क्योंकि ये दोनों ही बॉडी लोशन ठीक नहीं है। ये भी है rose and squalane body lotion, hydrating gel body lotion है, लाइट वेट और नॉन ग्रीसी है और स्किन को हेल्थी और सॉफ्ट बनाने का क्लेम करता है, साथ ही इंस्टेंट हाइड्रेशन का भी क्लेम करता है। और ये प्रोडक्ट के भी आप देख सकते हो, इंग्रेडिएंट्स लिस्ट भी देख सकते हो और ये प्रोडक्ट भी पैराबन सल्फेट फ्री है, मिनरल ऑयल फ्री है। जबकि मैंने देखा था निविया वैसलीन के प्रोडक्ट का रिव्यू आपके साथ शेयर करती हूँ, उनमें भर भर के केमिकल होते हैं। और साथ ही ये जो बॉडी लोशन है काफ़ी अफोर्डेबल भी है और उसकी शेल्फ लाइफ भी टू इयर्स है। अब इसका टेक्सचर देखते हैं। रोज़ वाला बॉडी लोशन है तो पिंक कलर का है, कंसिस्टेंसी इसकी भी मीडियम है और ये भी स्किन में काफ़ी अच्छे से, ओह इसने कितना अच्छा हाइड्रेशन किया, आप खुद देखिए, आपको थोड़ा दिख रहा है ना, ये काफ़ी अच्छा इसने हाइड्रेट कर, नो वाकई ये बिल्कुल लाइट वेट है, अच्छे से काफ़ी अच्छे से इसने स्किन को हाइड्रेट, मतलब कि जैसे क्लेम करता है कि हाइड्रेशन देगा तो हंड्रेड परसेंट ये अपने क्लेम पर खरा उतरता है। ये लाइट वेट भी है और अच्छे से हाइड्रेट करता है, स्किन को नरिश करता है। एक बार अप्लाई करेंगे तो आपको हाइड्रेशन की वजह से हाथ हैंड थोड़ा अपना जैसे गीलापन होता है वो लगेगा, लेकिन एक मिनट बाद ही स्किन में ऑब्जर्व हो जाएगा। ये दोनों बॉडी लोशन का टेक्सचर सेम लगा, बस इनके मेन इंग्रेडिएंट्स ही चेंज लगे हैं। पैकेजिंग वाइज भी दोनों सेम है और दोनों का क्लेम भी सेम है, दोनों हाइड्रेशन बॉडी लोशन है और दोनों ही लाइट वेट है। मतलब कि अगर आपको विंटर में ज़्यादा थिक बॉडी लोशन चाहिए तो ये इतना बॉडी लोशन थिक नहीं है।
क्योंकि ये जेल बॉडी लोशन है तो ये gel body lotion non sticky होते हैं और लाइट वेट होते हैं।
जाने से पहले मैं हर फीमेल को एक मैसेज देना चाहूँगी कि आप चाहे टीन हैं, गर्ल हैं, लेडीज़ हैं, किसी भी एज ग्रुप की हैं, आपको एक अच्छा इंटीमेट वॉश ज़रूर यूज़ करना चाहिए। क्योंकि जैसे हम अपने फेस की फेस को हम कभी पानी से नहीं वॉश करते ना, फेस वॉश से करते हैं, तो फिर जो हमारा इंटीमेट पार्ट होता है उसको भी तो हमें केयर करनी चाहिए। तो इसके लिए हमें कोई भी इंटीमेट वॉश ज़रूर करना चाहिए। और गुड वाइब का काफ़ी अच्छा इंटीमेट वॉश है, इसका फुल रिव्यू आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं, मैं आपको लिंक दे दूँगी। और अगर आप कुछ भी पूछना चाहें तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरे घर में सभी लेडीज़ इसको यूज़ करते हैं, तभी मैंने इसकी तीन पैकेजिंग मंगवाई है। ये 200 हंड्रेड एम एल का प्रोडक्ट है, इसमें आपको अगर आप फर्स्ट टाइम ट्राई करना चाह रहे हैं तो हंड्रेड एम एल की पैकेजिंग भी मिल जाएगी, बट आपको कोई ना कोई इंटीमेट वॉश ज़रूर ट्राई करना ही चाहिए। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करना, साथ ही bell icon press. Thank you, bye.